Hi everyone, welcome to my channel Education File और आज इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Childhood and Growing Up से Unit 2 का Second Last Topic ठीक है? जो की है Meaning, Characteristics and Kinds of Play कि Play क्या होता है उसकी क्या क्या विसेशता है और कितने types के Play हो सकते हैं Then हमें पढ़ना है कि Play and its function और उसका linkage क्या है Physical, Social, Emotional and Cognitive Element के साथ ठीक है? तो थोड़ा lengthy सा topic होने वाला है यह और आपके पास 15-20 मिनट का टाइम हो तो आप अराम सी यह वीडियो लेखना है ठीक है? तो जल्दी से पढ़ते हैं इसके बारे में और वीडियो चल अलगे तो अपलाई कर सकते हो कि आप करते नहीं हो कोई भी चलो तो simply देखो meaning of play बताना सबसे पहले कि play होता क्या है? तो play को define किया गया है बहुत अलग-अलग तरीके से भी जिसका जैसा perspective था जिस भी psychologist का जैसा perspective था उसने play को अलग-अलग वे से define कर रखा है लेकिन हम कह सकते हैं कि play क्या है as a medium और any activity जिसके जरिये जो children है जो बच्चे हैं वो explore करते हैं अपने world को और enjoy करते हैं ठीक है? तो आप कह सकते हों कि play कैसा माध्यम है ऐसी गतिविदी है मतलब medium या activity है जिसके जरिये जो बच्चा है वो दुनिया को explore करता है खेल कूद में ही play वे method में ठीक है? और साथ के साथ वो enjoy भी करता है तो इन activities को, in mediums को कहते हैं play अभी हम अगले slide पर पढ़ेंगे और definitions play की तो आपको और ज़्यादा clear हो जाएगा play में basically हो तक है बच्चे activities करते हैं fun के लिए, मजे लेने के लिए या self pleasure के लिए ठीक है कि उनको अच्छा लगे उनको pleasure मिले और क्या होता है ये जो सारी activities हैं इनमें social, behavioral and cognitive rewards जोड़े हुए होते हैं ठीक है? अगर हम कोई खेल कोट कर रहे हैं कोई fun के लिए कोई activity कर रहे हैं मतलब ये बच्चों के बारे में लेकिन कोई भी individual अगर कुछ कर रहा है कोई play कर रहा है, कोई enjoyment के लिए activity कर रहा है तो उसको cognitive reward मिलेगा है न, उसको अच्छा लगेगा खेल कूद के या जो भी play वो कर रहा है कोई भी fun activity कर रहा है उसको behavior के तोर पे भी अच्छा लगेगा और उसको society में एक proper अच्छे वे से देखा भी जाएगा ठीक है, क्योंकि अगर आप कुछ achieve कर लोगे play way method से या खेल कूद में ही आप उस particular hobby में तो आप कुछ achieve करोगे तो आपको उसका negative feedback में मिलेगा और positive मिलेगा ठीक है, अगर negative मिला तो हम वो चीज़े नहीं करेंगे positive मिला तो हम वो चीज़े करेंगे तो इसलिए social, behavioral and cognitive rewards जोड़े हुए हैं और साथ के साथ physical and emotional rewards भी जोड़े हुए हैं ठीक है, तो होता का है जब भी कोई बच्चा activities करता है, play में है न तो उसमें या तो negative या तो positive consequences जोड़े हैं ठीक है, या तो उसका अच्छा result मिलेगा या बुरा result मिलेगा या reward मिलेगा, राइट और यही बच्चों को direct करेगा कि वो particular activities को repeat करेंगे या नहीं करेंगे ठीक है, तो यह कुछ चीज़ी है place related और क्या है, जो play होता है वो बच्चे की holistic development के लिए बहुत ही ज़्यादा जरूरी है बच्चे की physical development के लिए बच्चे की cognitive development के लिए बच्चों की emotional development के लिए और बच्चों की social या सामाजिक विकास के लिए भी play बहुत ही ज़्यादा जरूरी है या ऐसा माना जाता है, यह सभी चीज़ों को enhance करता है then है, जैसे जो starting years होते हैं individual के life में या जो भी initial years है उसमें बच्चा, जो भी बच्चा है कैसे world को explore करता है कैसे सीखता हो चीज़े तो जो भी बच्चा होता है जो जब हम चोटे होते हैं तो हम play way method के जरिये ही अपने आस पास की दुनिया को explore करते हैं खेल कूद में ही पढ़ाई करते हैं इसलिए जो NCF 2005 था उसमें रविद्नार टेगोर्जी के लाइन ली गए थी न की learning with fun कि किस तरह से बच्चे खेल कूद में सीखते है चलो गएन कुछ अलग definitions है या जो भी dictionaries में Oxford ने कैसे define किया है to do something to enjoy yourself to have fun Cambridge ने कहा कि when you play especially as a child you spend time doing an enjoyable or entertaining activity कि अब जब आप कोई individual या खासकर कोई बच्चा play कर रहा है तो it's been कि वो enjoy कर रहा है entertaining activities कर रहा है Britannica ने कहा कि to do activities for fun or enjoyment ठीक है मस्ती के लिए मौज मस्ती के लिए activities की जारी है प्याजे ने क्या कहा play was a means by which children could develop and refine concept ठीक है कि वो जो भी concept है उसको develop भी करेगा उसका विकास भी करेगा और time के साथ उसको refine भी करेगा ठीक है कब तक जब तक उसमें और ज़्यादा abstract ability नहीं आ जाती है और बच्चा play way method के साथ play के साथ और ज़्यादा चीज़ें सीखता रहेगा ठीक है तो यह कुछ definitions है इनको भी लिख देना चलो देना आते हैं characteristics के बारे में विशेष्ता है क्या-क्या है play के तो सबसे पहले क्या है कि play intrinsic motivation पे base है हमारे अंदर से ही एक motivation आता है जो की हमें predict करता है play करने के लिए मतलब खेल कूत के लिए कोई भी ऐसी activity करने के लिए जिसमें हमें मज़ा आ रहा है ठीक है और यह हमारे interest के base पे ही है तो पहली characteristic यह है और बहुत सारी characteristic है आपके मन में जो भी आयना तो please आप लिख देना यहाँ आप से एक idea ले लो then क्या है play depend करता है process पे प्रोडक्ट पे उतना ज़्यादा depend नहीं करता है क्यों नहीं करता है क्योंकि हम चीज़े fun के लिए कर रहे है तो हमें मज़ा आना चाहिए उन particular activities में and product उतना ज़्यादा जरूरी नहीं है process ज़्यादा जरूरी है ठीक है तो play depend करते हैं process पे then है play के जरीए हम emotional intelligence आती है यह emotional development होता है हमारा तो हम time के साथ play के जरीए stress को anxiety को भी treat करना सीख जाते हैं कैसी क्योंकि हम कुछ देर के लिए तो वो चीज़े भूल ही जाते हैं जब हम किसी भी play में involved रहते हैं ठीक है मैं हो सकता है individual को लेके जलू लेकिन children के बारे में कोच है तो आप children का ही example देना ठीक है play क्या है enjoyment के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है हम सभी चीजें भूल जाते हैं और उसमें फिर physical तोर पे social तोर पे उसमें involved हो जाते हैं ठीक है interaction इंक्रीज करता है ये भी एक characteristic है आपस में बाते करते हैं social development भी होता है confidence बढ़ाता है क्यों बढ़ाता है क्योंकि जब हम play करते हैं या किसी और के साथ खेलते हैं तो हम और जब अपने आपको express कर पाते हैं ठीक है physical तोर पे भी हम grow करते हैं तो हमारा stamina, strength, coordination भी बढ़ता है ठीक है इसको भी हम last की slides में और ज़्यादा अच्छी तरीकी से पढ़ेंगे यहाँ पे हमी overall बताना है characteristics क्या है play की social interaction बढ़ाता है expressions, emotions जो हमारे उसको भी express करने में help करता है और एक self discipline भी लाता है क्यों? क्योंकि games में या play में rules होते हैं और उन rules को मानना पड़ता है ताकि आप society के तौर पे मतलब अपनी group के recordings खेल खेल सको ठीक है? play holistic development करता है physical, cognitive, emotional and social well-being बनने में या बनाने में हमारी बहुँ ज़ादा मदद करता है तो यह कुछ characteristics हैं विजेस्ता हैं लेकिन अगर आपके माइड में कुछ और भी आ रहा है तो please useful link देना चलो then types क्या क्या है play की तो यहाँ पे कुछ type discuss करते हैं पहला है constructive play constructive play based है Piaje and Sarah Smileski के principles पे सिधान पे या theories पे इसमें बच्चा कुछ create करता है construct करता है या चीजों को manipulate करना सीखता है जैसे कि blocks के साथ सीखना है न उसमें buildings बनाते हैं या कोई car बगारा बनाते हैं then है physical play physical play में dancing हो सकती है या कोई game खेला जा सकता है तो इससे क्या होगा stamina or strength increase होगा है न हमारी muscles develop होगी then है sensory stimulating play third number पे तो इसमें जो बच्चा होता है वो enjoyment pleasure में हसूस करना चाहता है तो आपने देखा होगा छोटा बच्चा कहा है सभी चीजों को मुँ में ले लेता है क्यों ले लेता है क्योंकि इसको उससे pleasure मिलता है enjoyment मिलता है और इसी दोरान वो सीख लेता है क्यों सी चीजों को mouth में डालना चाहिए या और किसको नहीं डालना चाहिए ठीक है तो यहाँ पे कहा है sensory stimulating play कि जिस चीज से हमें जिस sensory input से हमें pleasure मिल रहा है वही चीज़े हम करते है ठीक है और यह age के coding भी होती है अगर question में age के coding भी पूछा जाए तो please इनको age के coding भी लिख लेना बड़े होने पे हम क्यों game खेलते हैं क्योंकि हमी satisfaction मिलता है then है social play तो इसमें हम दूसरी players के साथ दूसरी लोगों के साथ involved होते हैं और group में खेल खेलना start करते हैं वहाँ पे फिर roles भी होते हैं और बहुत सारी चाहिज़े होती हैं और वो सभी चाहिज़े भी हम सीखते है fifth number पे है fantasy play fantasy में क्या है imagination है है इसको आप कहा सकते हो imaginative play भी तो इसमें जैसे कई doctor बन जाते हैं fireman बन जाते हैं, army man बन जाते हैं कि gun लेके हम है ना, हम forgy हैं और हम दुस्वना को मारेंगे तो यह भी character का play है इसमें हम fantasize करते हैं छोटे पे जब हम होते तो इससे हमारी cognitive abilities और जादा enhance होती है और जादा develop होती है चलो, then है sixth number पे creative play creative का मतलब है अपनी divergent thinking को use करना, कुछ ऐसा बनाना जो कि पहले हमने ना बनाया हो creative का मतलब ही यह है कि जो हमने पहले create ना करा हो ठीक है, तो इसमें बच्चा कुछ create करता है drawing करता है या कोई नई चीज बनाता है पुराने चीजों को use करके या जो भी उसके पास चीजें available है then hey, games with rules तो जिन games में जिन play में rules होते है उनसे बच्चा क्या सीखता है values सीखता है, ethics सीखता है और कैसे fairness game में लाई जाए, उन चीजों को भी सीखता है जैसे hide and seek होता था हिंदी में जिसको चुपम चुपाई कहते थे तो यह होता था था ना कि घर के अंदर कोई नहीं चुपेगा, है ना या छत पे कोई नहीं चुपेगा आपको सीडियों के नीचे या पेड़ के पीछे ही चुपना है मतलब rules होते थे, ठीके और hopscotch जिसको इंदिया में स्टापू या हिंदी में स्टापू कहते हैं फिर आइटिंग बीच में ऐसे और फिर ऐसे होता था है ना, तो इसमें भी rules होते थे तो जो games rules के साथ होते हैं या जो play rules के साथ होते हैं उनमें हम fairness सीखते हैं कि कौन ज़्यादा cheat करता है या कौन ज़्यादा cheat नहीं करता है या cheat महीं करना चाहिए वो सभी चीज़ें हम सीखते हैं तो आप देख सकते हो कि play बहुत जरूरी है सभी तरह की skills को develop करने में बच्चों में और as an individual हम में भी चलो then क्या है अब हमें बताना है play and its function इसका linkage क्या है physical, social, emotional and cognitive function के साथ या development के साथ तो हमने पढ़ा कि play क्या है holistic development के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है और play का physical, social, emotional and cognitive effect होता है और वो है इस तरह से ठीक है physical development में क्या होता है physical development में उसकी भौतिक जो भी विकास है ना उसके physical growth से relate करता ही तो जब बच्चा play करेगा enjoyment activities करेगा कुछ भी करेगा तो क्या होगा stamina enhance होगा उसकी muscle development होगी है ना उसकी growth और fine motor skills growth motor skills होती है ये सभी तरह की fine motor skills होती है जिसमें हम अपनी छोटी fingers का छोटी muscles का यूज़ करना सीख जाते है ठीक है उनको कहते है fine motor skills growth में हम पूरी overall body को कैसे यूज़ करते है वो होती है ठीक है then है strength and flexibility भी हमारी enhance होती है अच्छी health होती है mind and body heart and soul and proper fitness होती है right क्योंकि एक अच्छे सरीर में ही एक अच्छा दिमाग होता है है ना a good body है a good mind I think ऐसी कुछ है ना then है सभी senses का अच्छे से काम करना कब important है या कब अच्छे से होता है जब हमारी health अच्छी होती है ठीक है जब हम physically अच्छे होते है जब हम physically अच्छी होंगे तो हमारी सभी तरह के senses भी बहुत अच्छे से काम करेगी body کا coordination अच्छा होता है पोस्चर प्रॉपर होता है और बैलेंस भी ठीक होता है ठीक है और यह सबी चीज़ें जरूरी है कि इंडिवीजियल की लाइफ में then है cognitive development कैसे होता है तो cognitive का मतलब ही क्या है intellectual development intelligence को और ज़्यादा enhance करना है न दिमाग को और ज़्यादा विक्सित करना डेलब करना तो जब हम खेल खेलते हैं प्ले करते हैं कोई भी activities करते हैं तो हमें concepts पता चलते हैं अलग-अलग games की है न अलग-अलग play की कि किस तरह से particular game काम करता है play से imagination आती है creativity आती है कौन सी चीज़े कहां पर यूज करनी है imagination कैसे करना है fantasy कैसे करनी है या fantasize कैसे करना चीज़ों को concentration enhance होता है creativity enhance होती है knowledge enhance होती है particular skills में particular activities में language and communication enhance होता है क्योंकि हम social तोर पे भी play करते हैं ठीक है यह point आप इसमें भी लिख सकते हो और social वाले में भी लिख सकते हो social development में then problem solving approach भी आती है कई बार games के जरी play के जरी हम सीख जाते हैं कि particular problem को कैसे solve किया जाए क्योंकि हम असली problem को stimulate कर देते हैं virtual problems कर देते हैं virtual environment में कैसे real problems को sort out करना है वो चीज़े भी हम सीख जाते हैं through play right memory को enhance करता है और retention को enhance करता है कैसे क्योंकि अगर हम कोई particular game खेल रहे हैं और उसमें particular rules हैं तो हम सीख जाते हैं कि कौन सा rules कहाँ पर apply होगा कैसे apply होगा ठीक है perception जो भी दुनिया में चीज़े हैं उनकी लिए perception create करने में भी help करता है play language skills को acquire करने में और ज्यादा मदद करता है हमारी ठीक है तो यह कुछ point है आपके मन में जो भी I pledge लिख देना उनको then है social development through play तो social development कैसे होता है social norms rules और values सीखते हैं अपने particular group के according है न जब भी हम play करते हैं cooperation enhance होता है interaction enhance होता है conflict भी होते हैं दीको जब साथ में हम खेलते हैं activities को enhance करना इसलिवे जरूरी ताकि conflict को deal करना भी हमें आए लोगों को respect करना empathy दिखाना sympathy दिखाना यह भी चीज़े जरूरी है individual में और यह play के जरीए बहुत ज़्यादा च्छे डंक से develop की जा सकते हैं राइट हम यह भी सीखते हैं कि कब हमें lead करना है और कब हमें follow करना है ठीक है एक दूसरे को help करना भी सीखते हैं ठीक है लेकर जरी हम यह भी सीखते हैं कि किस तरह से एक दूसरे के help करनी है किसी को problem है तो इसको कैसे help करनी है हम ग्रूप में ये भी सीखते हैं कि किस तरह से हमारे expressions को हमारे जो भी भाव हैं जो भी हमारे अंदर चीज़ें है emotions को कैसे बाहर निकाला जाएंग है ना और social skills में हम language भी acquire करते हैं क्योंकि जब ग्रूप में सीखेंगे तो अलग-अलग culture के लोग हैं अलग-अलग society के लोग हैं country के लोग हैं तो वो भी चीज़ें acquire होंगी हाला कि इसमें बहुत सारा कुछ लिख सकते हों ठीक है लेकिन 16 marks के according ये PPT enough है बाकी आप से पूछे social development through play 8 marks में तो आप इसके बारे में और ज़्यादा explain कर देना वाइगाट की की theory के बारे में भी लिख देना ठीक है चलो देना आते हैं emotional development तो emotional development या emotional intelligence अपने आप में होता ही क्या है ताकि एक individual अपने आप को भी समझे और दूसरों को भी समझे ठीक है और जो जितना ज़्यादा emotionally developed होता है जिसमें emotional intelligence ज्यादा अच्छी होती है वो stress और anxiety से बहुँ ज़्यादा अच्छे डंग से कॉप कर सकता है ठीक है उन problems को sort out कर सकता है तो emotional development कैसे होगी self confidence enhance होगा increase होगा understanding होगी अपने आप की भी और जब अपने आप की होगी तो दूसरों की अपने आप ही हो जाएगी ठीक है stress और anxiety को अच्छे से कॉप कर पाएगा trust enhance होगा empathy enhance होगी sympathy enhance होगी क्यों क्यों कि वो दूसरों की feelings को भी समझ पाएगा ठीक है उसको कहते हैं empathy then है अपने thoughts को भी express करना वो सीख जाएगा है न क्योंकि expression of thoughts भी जरूरी है क्योंकि जब हम अपनी बातों को नहीं रख पाते हैं तो हमारे अंदर वो चीज़ें बार बार चलती रहती है और हमें लगता है कि हमें बता देनी चाहिए थी यह जब भी कोई doubt होता है कोई question होता है हम पूछ नहीं पाते हैं और वो चीज़ें उसे दिमाग में घूमती रहती है कि मैं पूछ लेता तो अच्छा होता है teacher से पूछ लेता या अपने friends से पूछ लेता तो जब emotional intelligence होता है social development अच्छे से होती है तो यह चीज़ें अपने आप बाहर निकल के आ जाती है अगर क situations पर क्या करना चाहिए वो बहुत ज़्यादा अच्छे से technique आ जाती है बात में then है problematic situation को कैसे tackle किया जाए ठीक है कैसे उनके साथ cop किया जाए कैसे sort out किया जाए problems को इस सभी चीज़ें बहुत ज़्यादा अच्छे dances सीख सकते हैं play से तो play way method बहुत ज़्यादा अच्छा है या play की अपने ही benefit है ठीक है तो I hope आपको अच्छे सी clear हो गया होगा topic and आपको exam में benefit होगा तो इस video मिद नहीं था लेकिन आपकी कोई भी query तो please आप पूछ लेना तो मिलते next video में till then bye bye take care